हाई फ्रेंड्स में अमीत और आप देख़रे हैं अमीस संदरी टीप चैनल और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास एक पैंकर्ट है और आप उस पैंकर्ट को अधर कर्ट के साथ जब लिंक करवाने जाते हो तो आपका date of birth, mismatch ऐसा कुछ भी दिखा सकता है आप कैसे पैंकर्ट में name, date of birth, address, photo, signature, mobile number, gmail id चेंज कर सकते हो इस वीडियो में हम उसी बड़े में बात करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं पैंकर्ट में करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको Google को उपन करने के बाद आपको सिंपले इदार सार्च करना है NSDL पैंकर्ट करेक्शन करके सार्च करते ही आप देख सकते हो कि बहुत सरा आप्शन आ चुका है इसमें से सबसे पहले वाला जो आप्शन है www.onlineservice.nsdl.com इस पर आपको क्लिक कर देना है इसमें क्लिक करते ही आप NSDL Online Pen Application का करेक्शन का जो वेबसाइट है उसमें हम आ चुके है आपको इधर आने में कोई प्रॉब्लेम होता है तो मैं इस वेबसाइट के लिंक में में मेरा डेस्किप्शन में दे दूँगा आप वहाँ से डाइरेक्ट इस वेबसाइट पर आसा है इधर आने के बाद आपको सिंपली इधर नीचे के तरफ चले आना है आपको चेंज और कारेक्शन इस पर क्लिक कर देना है इसमें आप जो भी चेंज करवाना चाहते हो उस निया पैंकार्ट में जो भी चाहते हो उसको इधर इंटर करना होगा ठीक है तो मेरा टाइटल में दे देता हूँ टाइटल देने के बाद आपका जो भी सार्नेम है इधर इंटर करना होगा तो में सार्नेम इंटर कर देता हूँ surname इंटर करने के बाद आपका जो भी first name है इधर इंटर कर देना है first name इंटर करने के बाद इधर देखिए date of birth आप निया pen card में जो भी date of birth चाते हो उस date of birth को इधर इंटर करना होगा निया date of birth इंटर करने के बाद आपका जो भी email ID है उसको इधर इंटर कर देना है email id एंटर करने के बाद right side में देखिए mobile number आप जिस भी mobile number को pen card के साथ link करवाना चाते हो उस mobile number को simply इधर एंटर कर देना है mobile number एंटर करने के बाद देखिए एक option है whether citizen of India आप अगर इंडिया से हो तो ESP क्लिक करना अगर अब इंडिया के बाहर से हो तो no पे क्लिक कर सकते है तो मैं ESP क्लिक कर देता हूँ ESP क्लिक करने के बाद देखिए आपका pen number इधर मांगना है तो इधर आपको अपना pen number men enter कर देना है pen number enter करने के बाद देखिए इधर एक box है, इसमें आपको simply tick करना है and इधर जो capture code है इसको साही से आपको fill कर लेना है capture fill करने के बाद आपको simply इधर submit पे click कर देना है submit पे click करते हैं आप देख सकते हूँ कि थोड़ा loading दिखाया and इधर देखिए आपका एक token generate हो चुका है इस token number को आपको simply इधर से copy कर लेना है and आप किधर भी link के राख सकते हूँ क्योंकि अगर net चला जाता है तो बाद में इस token number को ही दे कर आपको login होना है ठीक है तो मैं token number को save कर लेता हूँ token number save करने के बाद आपको simply continue with pen application form पे click कर देना है इसमें click करते हैं आप देख सकते हो कि online pen application ये form open हो चुका है इसमें four step है एक है guideline एक personal details एक contact and other details and document details फिर देखे तीनों option आ चुका है इसमें submit digitally through e-sign and e-kyc paperless अगर आप इस पे select करके रखते हो इसका मतला आपको कुछ भी documents upload करने का ज़रुरत नहीं है आप save other card के base पे आपका date of birth, name कुछ भी इधर change करवा सकते हो ठीक है अगर आप इस first option को choose करते हो तो आपका pen card में आपका signature नहीं आएगा आपको physically signature करना होगा फिर आप उसको किसी भी जगापर apply कर सकते हो ठीक है next option है submit scan images through e-sign इसका मतलब है आप आधर से ही e-sign कर सकते हो लेकिन आपका जो भी documents है उसको आपको scan करके इधर upload करना पड़ता है ठीक है अगर आप माल लो की name change कर रहे हो तो आपको अपना name किस में सही है उसको इधर upload करना पड़ता है अगर आप एक लड़की हो और आप साधी के बाद name change कर रहे हो मतलब आपका surname चेंज कर रहे हो तो आपको simply अपना marriage certificate इधर upload करना होता है ठीक है, तो मैं सबसे पहले वाला option को रहने देता हूँ क्योंकि pen card आने के बाद बाद में मैं उसको sign कर दूँगा तो बहुत easy हो जाएगा, ठीक है next option देखे, whether physical pen card is required आपको physical pen card चाहिए, yes or no मुझे physical pen card चाहिए, तो मैं yes पर click कर देता हूँ एस पर click करने के बाद देखे, permanent account number मतलब आपका pen number इधर face सो कर रहा है उसके बाद देखे, आधर number, only for individual आप खुदी apply कर रहे हो, इसलिए आपको आधर पर tick करना है आपका आधर का जो last 4 digit है, आपको इधर enter कर देना है तो मैं enter कर देता हूँ आधर का last 4 digit, इंटर करने के बाद देखे, next option है कि आपका जो भी photograph आधर में available है, वही pen card में update होके आएगा या नहीं तो मैं इस पर yes पर click कर देता हूँ क्लिक करने के बाद देखे, इधर eid number या आप दे सकते हो, अधरो इसको छोड़ सकते हो उसके बाद इधर भी कुछ देना नहीं है आपको simply नीचे के तरफ जाना है आपको एक बाद इधर save draft कर लेना है, क्योंकि अगर net चला जाता है या बहुत time आप इस form fill up को करने के लिए लगा देते हो, तो यह log out हो जाता है या season expire हो जाता है, तो मैं इसको save करने के बाद नीचे के तरफ चलते है इधर देखे, full name of applicant, मतलब मेरा name क्या है, इधर full name दिखाड़ा है अगर इसमें कोई गलती हो गया, तो आप इसमें सुधर लेना, ठीक है तो इधर देखे, मेरा सब कुछ सही है, उसके बाद मेरा date of birth भी सही है मेरा gender इधर चूज करने के लिए बोल ला है, तो मैं मेरा gender चूज करने ता हूँ में और एक बात आप सभी को बता देना चाहता हूँ, कि आप pancard में जिस भी documents को आप update करना चाहते हो उसके बगल में देखिएगा एक box है, इस पे आपको simply tick करना है अगर आप माल लो कि आप name change करना चाहते हो, तो इस पे आपको tick करना है, otherwise छोड़ देना है और अगर date of birth को आप change करना चाहते हो, तो date of birth को choose करना है आप जिस भी documents को change करना चाहते हो, उस पे आपको tick करना है tick करने के बाद इधर देखिए आपका father name देने के लिए बोल ला है, तो आपका father name में भी गलती हो सकता है तो मतलब आपका father का surname में अगर कुछ गलती हो गया है तो आप इधर से सई här name इधर enter कर सकता है आपको प्रिंट होके बाद में government के तरफ से आपके घर में भेज़ा जाएगा ठीक है तो मैं मेरा father का surname देता हूँ surname देने के बाद देखिए father first name मेरा father का first name में देता हूँ first name देने के बाद देखिए mother name इस पर ऑप्सोनल है next पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हो हमारा जो guideline प्रोसेस ता हो complete हो चुका है and personal details भी complete हो चुका है तो हम contact and other details पर आ चुक है next option देखिए address of communication इसमें आपको कुछ भी देने का ज़रूरत नहीं है अगर आप अपने address change किये हो तभी इधर इंटर करना होगा मतलब आप पहले कही और जगह पर रहते थे and आपने आपका घर shift करके दूसरी जगह पर कर लिया तो आपको सब कुछ address चेंज करना होता है तभी आप इधर address देना पड़ेगा आपडेट करना चाहते हो तो इस पर सिंप्री टिक करना है and देखे एक country code दे रहा है तो country code हमारा इंडिया है तो मैं इंडिया लिख देता हूं इंडिया लिखते ही देखे 91 इंडिया आ चुका है तो मैं इसको सिलेक कर लेता हूं मेरा mobile नंबर और email id सब कुस सही है उसके बाद देखे mention आधार permanent account number आप किसी का भी pen card का number इधर mention कर सकते हो तो मैं इसको छोड़ देता हूं उसके बाद simply next पे click कर देना है next पे click करते हैं आप देख सकते हो कि हम last option पे आ चुक है कि document details इसमें आप देख सकते हो कि proof of identity आधार है proof of address भी आधार है proof of date of birth भी आधार है मतलब मेरा आधार में सब कुछ है उसके base पर ही मैं pen card में correction कर रहा हूं ठीक है उसके बाद देखे proof of pen आपका pen card का proof क्या है copy of pen card क्योंकि मेरे पास pen card है अगर आपके पास pen card नहीं है तो आप यहाँ पर no documents भी दे सकते हो अधरवाइस आपके पास अगर pen card का कोई xerox है तो आप उसको भी इधर upload कर सकते हो तो मैं copy of pen card कर देता हूं इधर देखे declaration इसमें आपको select पे click करना है and himself और herself पे choose कर लेना है choose करते आप देख सकते हो कि मेरा नाम इधर automatic आ चुका है एन देख एक pop-up आप आए कि kindly save your details to avoid data lose तो मैं इस पर ओपे क्लिक कर देता हूं click करने के बाद देखिए I or we have enclosed dash number of documents supporting purpose change and correction change and correction करने के लिए मैं कितना documents इधर upload करूंगा ठीक है आपको कोई भी documents scan करके upload करने का ज़रूरत नहीं है automatic यह आधर के base पे update हो जाएगा ठीक है तो मैं यह आपर two documents देता हूं क्योंकि एक है pen card और एक है आधर card two देने के बाद आपका place आपका जो भी village name होगा आप इधर enter कर सको place enter करने के बाद आपको simply submit पे क्लिक करते हैं request for change and pen correction इसमें आपको personal details फिर से open हो चुका है इसमें आपको आधर का fast eight digit देने के लिए बोल ला है तो आपका आधर का जो भी fast eight digit है आपको इधर enter कर देना है उसके बाद नीचे के तरफ चलते है इधर आपको simply check करना है कि अपने सब documents सही से enter किया या नहीं आप जिस भी documents को update कर वाना चाते हो उसके बगल में एक tick है उसको tick कर देना है मैं बार बार इस बात को बता दे रहा हूं ठीक है नीचे के तरफ चलते है तो देखे मेरा सब जो documents है वो सही है मैं एकदम लास्ट में चलता हूं लास्ट में जाने के बाद देखे इधर एक process करके option है तो हम process पे क्लिक कर देते प्रोसेट पे क्लिक करते है अब देख सकते हूं कि थोड़ लोडिंग दिख़डा है and online pen application का एक mode of payment आ चुका है आप इधार demand draft मतलब bank में जाके भी payment कर सकते हो and online paytm के थुरू payment कर सकते हो other ways आप build X के थुरू भी payment कर सकते हो तो मैं paytm चूज कर लेता हूं paytm चूज करने के बाद आप देख सकते हो कि 106.90 रूपीज आपको payment करना होता है ठीक है तो नीचे के तरफ चलता है इधार देखिए एक terms and condition है इसको simply आपको tick करना है and process to payment पे click कर देना है इसमें click करते ह आप देख सकते हो कि ptm के तरफ से एक scanner open हो चुका है इसमें आपको simply scan करके आपको payment करवा देना है तो मैं payment कर देता हूं payment करते ही आप देख सकते हो कि your request cannot be processed please try again after sometime यह हमेशा ऐसा ही दिखाता है nsdl का website में ठीक है इसके बाद आपको simply क्या करना है आपको home पे click कर देना है home पे click करते हैं आप देख सकते हो कि हम home page पे आ चुका है इधर आने के बाद हमने पहले apply online पे click करके रखा था इधर आपको simply continue with application पे click कर देना है इसमें click करते ही आपका जो भी token number था मैंने पहले ही बोला था उस token number को साही से याद करने के लिए या लिग के लिग लेने के लि निया वाला date of birth आपको इधर देना पड़ेगा तो मैं निया date of birth दे देता हूं date of birth देने के बाद देखे इधर एक capture है इस capture को आपको simply साही से फील कर लेना है capture फील करने के बाद आपको simply submit पे click करते हैं आप देख सकते हूं कि आधर authentication करके एक option आ चुका है इसमें आपका token number name, gender, date of birth, आधर का last four digits आपको show कर रहा है इस पर simply आपको इधर tick करना है and authenticate पे click कर देना है authenticate पे click करते हैं आप देख सकते हूं कि continue with EQIC करके option आचुका है इसमें आपको simply click कर देना है इसमें click करते हैं आप देख सकते हूं कि एक OTP verification करके page open हो चुका है and आपका आधर कर्ट के साथ जो भी mobile का link है उस mobile में एक OTP आएगा उस OTP को simply इधर enter कर देना है तो मेरा OTP आचुका है मैं इधर enter कर देता हूं OTP इंटर करने के बाद आपको simply submit पे click कर देना है और अगर आपका OTP नहीं आता है तो आप इधर regenerate OTP पे click कर सकते हूं submit पे click करते हैं अब देख सकते हूं कि complete with e-sign करके एक निया page open हो चुका है इसमें आपको simply click कर देना है इसमें click करते ही थोड़ा loading दिखाएगा and electronic signature service करके एक option आ चुका है इसमें आपको simply tick करना है and आपका जो भी आधर नमबर है इधर simply enter कर देना है आधर नमबर एंटर करने के बाद आपको simply send OTP पे click कर देना है send OTP पे click करती है आपके mobile में फिर से एक OTP आएगा उस OTP को simply इधर enter कर देना है OTP इंटर करने के बाद simply verify OTP पे click कर देना है verify OTP पे click करती है आप देख सकते हो कि थोड़ा loading दिखा रहा है तो आप देख सकते हो कि हमारा जो एक्टरोज में page है वो आचुका है और एक PDF भी at आचुके आचुका है इस PDF का password क्या होगा अगर आपका date of birth 112000 है तो इधर password होगा 01012000 ठीक है तो मैं मेरा password दे देता हूँ password देने के बाद simply आपको ok पे click कर देना है ok पे click करते है आप देख सकते हो कि मेरा एक acknowledge में number आ चुका है तो ऐसे simple तरिकों से आप NSDL का pen cut में कुछ भी correction कर सकते हो बहुत easy तरिके से वीडियो आच लगे तो like कर देना चैनल को subscribe कर देना और ऐसे बहुत सरे वीडियो के notification पाने के लिए हमारा चैनल का जो notification bell है उसको on कर लेना अगर आपके मन में कोई question है तो आप हमारा comment section में आके पूछ सकते हो मिलते है अगले वीडियो में जाहिंद बनने मात्रम